हाँ जी, नमस्कार, जय हिंद। आप सभी का RAJASTHAN CLASSES के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर बहुत बहुत वेलकम है। तो प्यारे साथियों, आज हम बात करेंगे मॉडल पेपर के बारे में। ये मॉडल पेपर आपका दसवां है, याद रखना, ठीक है। इससे पहले हम लोग नौ मॉडल पेपर कंटिन्यूसली पढ़ चुके हैं। विज्ञान और सामान्य ज्ञान का ये मॉडल पेपर रहने वाला है। वनरक्षक एग्जाम के लिए, सेट एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली ये क्लास है, ठीक है। तो आपको आखिर तक इस क्लास के जुड़े रहना होगा और आपको मैं चैलेंज देता हूँ आज चालीस में से तीस प्लस करने का। तीस प्लस अगर आप कर लेते हैं तो आपकी तैयारी मैं कहूँगा बेहतरीन है। ऐसे नहीं कि अच्छी है, अच्छी ही नहीं बल्कि बेहतरीन है। तो वैसे इतने हार्ड क्वेश्चन भी नहीं रहेंगे, अगर आप ध्यान से करते हैं तो अवश्य ही आपके तीस प्लस क्वेश्चन सही हो जाएंगे। दोस्तों, अगर आप पहली बार RAJASTHAN CLASSES पर है तो भारत भूगोल और विज्ञान आपके लिए सुबह नौ बजे क्लास होती है। राजस्थान जी के लाइव टॉपिक वाइज जो है रात्रि को नौ बजे होती है। और आज हमारा टॉपिक क्या रहेगा? त्यौहार। जो त्यौहार रह गए हैं ना, वो आज हम रात को कवर करने वाले हैं। ओके दोस्तों, चलिए। वैसे अगर आप लोग पहली बार हैं RAJASTHAN CLASSES पर तो आप इस पर मैसेज करके अपना नाम और जिला लिखकर ही मैसेज करें, यूं ही मैसेज ना करें, है ना। अगर आप सेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या वन रक्षक की, तो RAJASTHAN CLASSES पर आपको पीडीएफ नोट्स भी दिए जा रहे हैं। अगर आप लोगों ने डाउनलोड नहीं करे हैं तो ज़रूर से ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, जल्दी से जवाब दीजिएगा। बड़ा आसान सा सवाल है, गिरनार पर्वत किस राज्य में स्थित है? बहुत आसान सा सवाल है, पहला ही, गिरनार पर्वत किस राज्य में स्थित है? आप कहेंगे सर गिरनार पर्वत है जो गुजरात में, ऑप्शन बी हो जाएगा लॉक। यहाँ पर जैन समुदाय का, जैन समुदाय का प्रसिद्ध तीर्थ स्थल भी है, प्रसिद्ध तीर्थ स्थल भी है, याद रखना गिरनार पर्वत श्रेणी में। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, भारत में सर्वाधिक जीवाश्म ईंधन उपस्थित है। भारत में सर्वाधिक जीवाश्म ईंधन उपस्थित है तो वह है दोस्तों कोयला। कौन सा है? कोयला है, यानी कि ऑप्शन ए आप सभी का लॉक हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, संकोच, संकोच नदी जो है किन दो राज्यों के बीच में सीमा बनाती है? असम और पंजाब के बीच में, पंजाब व गुजरात के बीच में, असम व अरुणाचल प्रदेश के बीच में, या इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा अ। देखो असम अरुणाचल, असम अरुणाचल संकोश, ठीक है। तो आप यूं याद रखेंगे कि असम और अरुणाचल प्रदेश को संकोच, संकोच आता है, संकोच आता है, ठीक है, ऐसे याद रखेंगे। कहते हैं ना शर्म, वही आपको यहाँ पर रिलेट करते हुए पढ़ना है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, निम्न में से असुमेलित कौन सा है? पर्वतीय नगर की बात करें, निम्न में से असुमेलित कौन सा है? तो निम्न में से असुमेलित आपसे पूछा जा रहा है। पर्वतीय नगर की बात करें दोस्तों तो ऊंचाई दे रखा है और पर्वतीय नगर दे रखा है। शिलांग जो पर्वतीय नगर है उसकी ऊंचाई चौदह सौ छियानवे मीटर भी दे रखा है, तो ये सही है। मसूरी की ऊंचाई दो हज़ार पाँच मीटर दे रखा है, जबकि सही है। देखिए शिलांग कहाँ पर है? शिलांग मेघालय में है, सभी को बताएं, ठीक है। और मसूरी कहाँ पर है? बोले सर मसूरी उत्तराखंड में है, कल की ही क्लास में बात करी थी। पेरियार बोले सर केरल में है, ठीक है केरल में, ये भी आपका सही आंसर है। खांडला जो है ना ये गलत है, चौदह सौ पाँच नहीं है, खांडला छह सौ बीस मीटर की ही ऊंचाई पर स्थित है। तो खांडला कहाँ पर है? बोलेंगे सर महाराष्ट्र में है, खांडला महाराष्ट्र में है, महाबलेश्वर महाराष्ट्र में है। यस नो यस सर। अगला क्वेश्चन देखो, कावला वन्यजीव अभ्यारण्य। देखिए ये कावरा वो नहीं है, है ना, जो आप पढ़ते हैं, जो आप रील्स देखते हैं, उस वो वाला कावरा नहीं है, ठीक है, ये कावला है, कावला वन्यजीव अभ्यारण्य अवस्थित है। तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा तेलंगाना। आपने ऑप्शन डी को चुना है तो बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, सद्भावना शिखर अवस्थित है। देखिए दोस्तों सद्भावना शिखर अवस्थित है गुजरात में, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, या अ और स दोनों। सद्भावना नामक शिखर एक पर्वत श्रेणी है दोस्तों, याद रखना, ठीक है, जो कि पन्ना की पहाड़ियों में स्थित है। अब आप ये भी कहेंगे सर पन्ना की पहाड़ियाँ कहाँ पर है, तो एमपी में, याद रखना। तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा ऑप्शन सी, सद्भावना शिखर पन्ना की पहाड़ियों में, पन्ना आपके एमपी में, एमपी यानी कि ऑप्शन सी आप सभी का लॉक हो जाएगा। ये विंध्याचल पर्वत श्रेणी भी कहलाती है, यहीं पर है। अगला क्वेश्चन, गिर अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? देखो गिर से जो भी नाम आए वो आपके किस साइड में आ जाएंगे, गुजरात के साइड में आ जाएंगे। जैसे मैं आपको बताऊं गिरनार है ना, गिरनार क्या है, पर्वत श्रेणी है, तो गिरनार। गिर क्या है दोस्तों, गिर अभ्यारण्य है, तो ये एशियाई शेरों के लिए प्रसिद्ध है गिरनार, गिर अभ्यारण्य, तो ये आपके गुजरात में है, गुजरात में है, ठीक है। गिर गुजरात जो भी है, गिर गुजरात है, ऐसे याद रखेंगे आप लोग। और अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, बड़ा लाचला या फिर बड़ा लाचा दर्रा जो है ना, ये कहाँ पर अवस्थित है, ये आपसे सवाल किया जा रहा है। मैं आपसे बात करूं रोहतांग दर्रा कहाँ पर है, रोहतांग दर्रा सर ठीक है। शिप किला दर्रा कहाँ पर स्थित है, बोले सर ठीक है शिप किला दर्रा। तो हम लोग यूं कह लेंगे कि ऑप्शन डी को लॉक करेंगे, हिमाचल प्रदेश में स्थित है बड़ा लाचा दर्रा और रोहतांग दर्रा और शिपकिला दर्रा कहाँ पर है, हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश में कौन सा है, बड़ा लाचा, रोहतांग, शिपकिला। ओके, निम्न में से असुमेलित कौन सा है, तुजू दर्रा, यही आपका असुमेलित है। माना दर्रा उत्तराखंड सही है, माना है जैसे नीति है, ये उत्तराखंड में है। नाथुला दर्रा आपके सिक्किम में है। शिपकिला दर्रा हिमाचल प्रदेश सही है। तो तुजू दर्रा कहाँ पर है, कोई बताएंगे जरा जल्दी से कमेंट करके बताओ कि गोवा में तो है नहीं तुजू दर्रा, तो आखिर तुजू दर्रा कहाँ पर है?
आप कहेंगे सर तुजू दरा जो है ये मणिपुर में स्थित है। और अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय जूट संगठन की स्थापना कब हुई? देखिए दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय जूट संगठन की स्थापना कब होती है? इसका जो मुख्यालय है ना वो कहाँ पर है? ढाका, बांग्लादेश में, और उन्नीस सौ चौरासी में इसकी स्थापना होती है, अंतर्राष्ट्रीय जूट संगठन की स्थापना। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कोची बंदरगाह कहाँ पर अवस्थित है? अब तक आपने कितने सवाल सही किए हैं, काउंट करते रहना, बड़ा आनंद आएगा आज की क्लास में। तो जल्दी से बताइए कोची बंदरगाह कहाँ पर अवस्थित है? आप कहेंगे सर ऑप्शन सी को लॉक करेंगे, केरल में स्थित है कोची बंदरगाह। कहाँ पर है? केरल में, यानी कि ऑप्शन सी आप सभी का लॉक हो जाएगा, जो कि भारत के पश्चिमी तट पर स्थित ये बंदरगाह है। ओके दोस्तों, और अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और पूछा यूँ जा रहा है कि भाई जायकावाड़ी परियोजना अवस्थित है। देखिए दोस्तों, जायकावाड़ी परियोजना अवस्थित है कर्नाटक, महाराष्ट्र, राजस्थान या तमिलनाडु। देखिए जायकावाड़ी परियोजना अवस्थित है तो आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी महाराष्ट्र में। ठीक है, जायकावाड़ी परियोजना कहाँ पर है? महाराष्ट्र में, यानी कि ऑप्शन बी लॉक होगा। और ये कहाँ पर है? गोदावरी नदी पर स्थित है, याद रखना। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, खोन नदी निम्न में से किसकी सहायक नदी है? बताइए, खोन नदी निम्न में से किसकी सहायक नदी है? तो ऐसे में आपको याद रखना रामगंगा। आपने ऑप्शन डी को चुना है तो बिल्कुल आपका सही है। रामगंगा जो कि हिमालय श्रेणी से निकलती है और इसकी लंबाई कुल है जो छह सौ छियानवे किलोमीटर है, याद रखना। ठीक है, और अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि भाई पूर्वी घाट में स्थित ओडिशा की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? पूर्वी घाट में स्थित ओडिशा की सर्वोच्च जो चोटी है ना वो कौन सी है, ये आपसे सवाल किया जा रहा है। ये बड़ा आसान सा सवाल है, आप लोग गलत कर ही नहीं सकते। पूर्वी घाट में स्थित ओडिशा की सर्वोच्च जो चोटी है ना, महेंद्रगिरी करें क्या? नहीं सर, देवमाली करेंगे, यानी ऑप्शन ए को है ना। हाँ सर, चलो बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्न में से असुमेलित कौन सा है? निम्न में से असुमेलित आप लोगों से पूछा जा रहा है, जल्दी से आंसर बताइए क्या होगा। आप कहेंगे सर इसका आंसर भारत का पेरिस जयपुर कहते हैं, भारत का उद्यान बेंगलुरु को कहते हैं, भारत का बोस्टन अमृतसर को नहीं कहते, भारत का पिट्सबर्ग जमशेदपुर को कहा जाता है। तो हम लोग यूँ कह सकते हैं भारत का बोस्टन अमृतसर को नहीं तो किसको कहा जाता है? अहमदाबाद को कहा जाता है। तो प्यारे साथियों अहमदाबाद को टेक्सटाइल सिटी भी तो कहा जाता है, ये चीज़ भी याद रखिएगा, है ना। मैनचेस्टर भी कहा जाता है भारत का। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि नदी हिल्स पर्वतीय नगर कहाँ पर स्थित है? नदी नहीं, नंदी हिल्स पर्वतीय नगर जो है ये कहाँ पर अवस्थित है, या फिर कह लो कि नंदी हिल्स कहाँ पर स्थित है, एक ही बात है। तो गुजरात में सर नहीं है, कर्नाटक, मेघालय, तमिलनाडु। बोले सर तमिलनाडु तो हो सकता है, हाँ कर्नाटक ही हो, होगा आपका राइट आंसर। क्या हो जाएगा? कर्नाटक, यानी ऑप्शन ए आप सभी का लॉक हो जाएगा। लगभग चौदह सौ चौहत्तर मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, ये मीटर की ऊंचाई पर स्थित है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, भारी इंजीनियरिंग निगम लिमिटेड जो रांची में है उसकी स्थापना कब की गई?
भारी इंजीनियरिंग निगम लिमिटेड जो कि रांची में है, उसकी स्थापना कब की गई? तो आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ अट्ठावन, यानी ऑप्शन ए आप सभी का लॉक होगा। अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, पेंच राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। देखिए दोस्तों पेंच राष्ट्रीय उद्यान स्थित है गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश या उत्तर प्रदेश। देखो गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश या फिर आंध्र प्रदेश, आ, अपना असम। क्या होगा राइट आंसर बता दो जल्दी से। आप कहेंगे राइट आंसर तो हो जाएगा ऑप्शन सी महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश हो जाएगा। दोनों के मध्य स्थित है ये पेंच राष्ट्रीय उद्यान। ऑप्शन सी आप सभी का लॉक होगा। और अगला क्वेश्चन निम्न में से असुमेलित कौन सा है? फसलें जो कि प्रथम स्थान की बात करें, निम्न में से असुमेलित है फसलें प्रथम स्थान। प्याज महाराष्ट्र, गन्ना उत्तर प्रदेश, सूरजमुखी असम, आलू उत्तर प्रदेश। देखो सीधी सी बात है, सूरजमुखी असम में नहीं है। आ, सूरजमुखी का प्रथम स्थान जो रहता है वो कर्नाटक के साथ रहता है। प्याज महाराष्ट्र ठीक है, गन्ना उत्तर प्रदेश ठीक है, आलू उत्तर प्रदेश ठीक है, लेकिन सूरजमुखी आपका कर्नाटक में सबसे पहला स्थान रखता है। देश का बड़ा अभ्यारण्य ग्रेट इंडियन बस्टर्ड अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो राइट आंसर आप सभी का क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, ग्रेट सबसे बड़ा अभ्यारण्य ग्रेट इंडियन बस्टर्ड अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो महाराष्ट्र के शोलापुर में स्थित है। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है और उन्नीस सौ उनासी में इसको बसाया था। और अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि आंख में प्रकाश के आंख में प्रकाश के प्रवेश के समय कॉर्निया की बाहरी सतह पर होने वाली परिघटना कौन सी है, ये आपको बताना है, जल्दी से बताओ। बताइए राइट आंसर क्या ही हो जाएगा। आप कहेंगे सर ऑप्शन बी हो जाएगा। यहाँ से आपके किसके साइंस के क्वेश्चन शुरू होते हैं वैसे, ऑप्शन बी आपका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, आंख में लेंस द्वारा वस्तु के प्रतिबिंब निर्माण की परिघटना है, वस्तु से प्राप्त प्रकाश का अपवर्तन हो जाएगा, यानी यहाँ पर भी आपका ऑप्शन बी जो कि लॉक होगा दोस्तों, अपवर्तन को लॉक करेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि इंद्रधनुष कौन सी घटना के कारण बनता है? इंद्रधनुष जो है दोस्तों ये वर्ण विक्षेपण के कारण बनता है, यानी ऑप्शन डी आप सभी का यहाँ पर भी लॉक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, आकाश का रंग किस घटना के कारण नीला दिखाई देता है? आकाश का रंग जो है ना, किस आकाश का रंग किस घटना के कारण नीला दिखाई देता है? विवर्तन, परावर्तन, प्रकीर्णन या व्यतिकरण। तो आकाश का रंग किस घटना के कारण नीला दिखाई देता है? तो दोस्तों राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा ऑप्शन सी है ना, ऑप्शन सी को लॉक करेंगे प्रकीर्णन के कारण। और अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि परिवर्तित किरण और अभिलंब के मध्य बनने वाला कोण कहलाता है। परिवर्तित किरण और अभिलंब के मध्य बनने वाला जो कोण कहलाता है वो कौन सा कोण कहलाता है, ये आपसे सवाल किया जा रहा है। आप कहेंगे सर परावर्तन कोण कहलाता है, यानी ऑप्शन बी को लॉक करेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, एक तराशा हुआ हीरा अधिक चमकता है, इसका कारण क्या है? उच्च, उसका कठोर होना, हीरे का उच्च अपवर्तनांक, बिल्कुल ये आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, अधिक चमकता है उसका कारण ये है। अगला क्वेश्चन है, जब प्रिज्म पर, प्रिज्म पर श्वेत प्रकाश आपतित करते हैं तो वर्ण क्रम स्पेक्ट्रम प्राप्त होता है, निर्गत किरणों में सबसे कम विचलन बैंगनी किरण का होता है, या फिर हरी किरण का, या लाल किरण का, या पीली किरण का। तो आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, यानी कि ऑप्शन सी को लॉक करेंगे। लाल किरण का अपवर्तनांक जो होता है वो न्यूनतम ही होता है और लाल किरण का विचलन सबसे कम भी तो होता है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, विभिन्न वर्णों की प्रकाश किरणें वायु में गमन करती है, तो बैंगनी किरण, देखिए सॉरी वायु के वेग से या भिन्न भिन्न वेग से या ध्वनि के वेग से या फिर समान वेग से, तो समान वेग को लॉक करिएगा। यहाँ पर पूछा क्या है, विभिन्न वर्णों की प्रकाश किरणें वायु में गमन करती है, समान वेग से करती है। अगला क्वेश्चन है, बढ़ते क्रम में आवृत्ति है। ठीक है दोस्तों, बढ़ते क्रम में आवृत्ति है, जैसे कि मैंने आपको कई मर्तबा बताया कि नीह पीला, नीह पीला, ठीक है, तो यानी कि आपने ऑप्शन बी को चुना है नीह पीला, तो ऑप्शन बी लॉक हो जाएगा, नीला हरा पीला लाल। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है देखो, समतल दर्पण के समांतर रखी वस्तु का प्रतिबिंब कौन सा है? समतल दर्पण के समांतर रखी वस्तु का प्रतिबिंब होता है ना, वो बराबर और आभासी होता है, छोटा व वास्तविक होता है, तो बिल्कुल बराबर और आभासी ही होता है। ऑप्शन ए को लॉक करते हैं। हम लोग एडवांस इसमें पढ़ नहीं रहे हैं, सिंपली मॉक टेस्ट की तरफ है, तरह है दोस्तों ये, ठीक है। तो आपको बस एंड तक जुड़े रहना है और 40 में से आपको कितने आप सही करते हैं वो भी आपको देखना जरूरी। किसी चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है लंबाई पर, अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल या पर, या फिर ताप पर, या उक्त सभी पर। तो उक्त सभी को लॉक करेंगे, यानी ऑप्शन डी आप सभी का सही कथन होगा। और अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है के डब्ल्यू एच है ना, के डब्ल्यू एच किसकी इकाई है? विद्युत आवेश की नहीं सर, विद्युत शक्ति की बिल्कुल है, यानी ऑप्शन बी आप सभी का लॉक हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति विद्युत धारा के तापीय प्रभाव पर आधारित है? देखिए सवाल क्या कह रहा है, निम्न में से कौन सी युक्ति विद्युत धारा के तापीय प्रभाव पर आधारित है? तो वो है हीटर, यानी आपने ऑप्शन ए को चुना है तो बिल्कुल आपका सही जवाब हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन देखो, चांदी के जेवरों पर सोने का लेप चढ़ाने में प्रयुक्त होता है विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव या ऊष्मीय प्रभाव या रासायनिक प्रभाव या इनमें से कोई नहीं। <coughs> तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा ऑप्शन सी, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा रासायनिक प्रभाव। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। किसी कारणवश घरों में प्रत्यावर्ती, प्रत्यावर्ती धारा के फेज और न्यूट्रल तारों के आपस में जुड़ जाने से क्या होता है, ये आपसे सवाल किया जा रहा है। तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा लघु पथन, यानी कि शॉर्ट सर्किट होगा। ऑप्शन सी आप सभी का लॉक होगा। अगला क्वेश्चन देखो, विशिष्ट प्रतिरोध की इकाई है, विशिष्ट प्रतिरोध की इकाई है दोस्तों, ये आपसे सवाल किया जा रहा है। तो ओम मीटर हो जाएगा, यानी ऑप्शन बी आपका यहाँ पर भी सही जवाब होगा। और अगला क्वेश्चन है, चुंबकीय फ्लक्स की इकाई है। देखिए चुंबकीय फ्लक्स की इकाई है वेबर, टेस्ला, ओरेस्टेड या गाउस। तो ये भी हमने कई मरतबा पढ़ा है, ऑप्शन ए आपका यहाँ पर भी सही कथन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, निम्न में से कौन सी युक्ति विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करती है? निम्न में से कौन सी युक्ति विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करती है? तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा विद्युत मोटर, यानी कि ऑप्शन डी आपका लॉक होगा। और यहाँ पर यह सवाल कह रहा है कि ओम का नियम लागू होता है, तो ओम का नियम आपके चालक में लागू होता है, ठीक है, कहाँ पर होता है? चालक में। और ये आपका आखिरी सवाल है, चालीस क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो चुके हैं और चालीस में से आप कितने सवाल सही करते हैं ये आप कमेंट ज़रूर करना प्लीज़। दूरस्थ स्थानों पर विद्युत ऊर्जा का संचरण किया जाता है उच्च विभव उच्च धारा पर, नहीं सर, तो उच्च विभव अल्प धारा पर किया जाता है, यानी ऑप्शन ए आप सभी का लॉक हो जाएगा। अब मुझे आप कमेंट ज़रूर कर लेना चालीस में से आपके कितने सही हुए हैं। अगर तीस प्लस है तो बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको, इसके आसपास है तो भी शुभकामनाएं, अगर इससे भी कम है ज़्यादा तो आप लोगों को अच्छी तैयारी करने की बहुत ज़रूरत है। तो देखिए दोस्तों, आज की क्लास को लाइक वाइक ज़रूर करें और ये सुबह नौ बजे आपकी क्लास होती है और राजस्थान जी के रात को नौ बजे टॉपिक वाइज, और आज हमारा त्यौहार टॉपिक रहेगा।
ठीक है। और जैसे ये भी आप लोग यहाँ पर इस नंबर पर मैसेज करते हैं तो आपको अपना नाम और ज़िला लिखकर मैसेज करना होता है और आपको ग्रुप में ऐड कर लेंगे। और आप ग्रुप में ऐड नहीं होना चाहते तो टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपका कोई भी नाम नंबर शो नहीं होगा किसी के साथ, जो कि चैनल है, कोई ग्रुप नहीं है टेलीग्राम पर। तो RAJASTHAN CLASSES नाम से जो है at the rate RAJASTHAN CLASSES आप कंटिन्यूसली लिखते हैं तो आपको मिल जाएगा। आपकी वेबसाइट है, वेबसाइट पर भी आपको नोट्स पीडीएफ दी हुई है, तो वहाँ पर भी आप लोग इसको देख सकते हैं। चलिए मिलते हैं वापस 9 बजे, तब तक के लिए शुक्रिया। आपका स्नेह दुआएं बनी रहे। स्वास्थ्य ठीक नहीं होने के बावजूद भी आपके लिए क्लास कंटिन्यू रखी है। वैसे 2 दिन से कंटिन्यू है, पर हो सकता है शाम की क्लास, ऐसा कोई, मैं पूरा प्रयास करूंगा कि शाम की क्लास आएगी ही आएगी, ठीक है। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, वंदे मातरम।